Hello friends, welcome to our channel Learning Notebook. जैसे कि आपको पता है, हमने अपने चैनल Learning Notebook पर Geography की सीरीज स्टार्ट करी हुई है। तो आज उसी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए मैं लेकर आई हूँ Layers of Atmosphere. तो आज इस वीडियो में हम इस टॉपिक को, Layers of Atmosphere को बहुत ही अच्छे से डिटेल में पढ़ने वाले हैं। और फ्रेंड्स, इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपका कोई भी डाउट होगा इस चैप्टर से रिलेटेड तो वो सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। बिल्कुल अच्छे से हम इस चैप्टर को पढ़ेंगे आज। तो आइए शुरू करते हैं।
Our Earth is surrounded by a blanket of air called atmosphere. अब Atmosphere जो है वो ब्लैंकेट ऑफ एयर है जिसने हमारी प्लैनेट अर्थ को चारों तरफ से ऐसे, जैसे इस फिगर में आप देख रहे हैं, ऐसे घेरा हुआ है। हमारे अर्थ को उसने ऐसे चारों तरफ से घेरा हुआ है। तो इस ब्लैंकेट ऑफ एयर को कहा जाता है Atmosphere.
The atmosphere is divided into 5 layers. तो फ्रेंड्स, Atmosphere 5 लेयर्स में डिवाइडेड है, ठीक है। तो देखिए, हम सबसे नीचे से शुरू करेंगे, यानी अर्थ की जो क्लोजेस्ट लेयर है वो है Troposphere, फिर उसके ऊपर है Stratosphere, देन मिडल में है Mesosphere, फिर उसके ऊपर है Thermosphere और सबसे दूर है Exosphere. अब देखिए, इन 5 लेयर्स को याद करना जरूरी है और इसको याद करने के लिए मैं आपको एक बहुत ही सिंपल सा फ्रेज देती हूँ, आप उसे याद रखिए। Thank you so much Thor. देखिए इधर, देखिए ये थैंक यू में जो टी है इसको आप Troposphere से याद रख सकते हैं, एस Stratosphere, एम Mesosphere और थॉर का जो टी एच है वो बन जाएगा Thermosphere, ठीक है। और आखिरी में सबसे ऊपर है Exosphere. तो आप बस ये फ्रेज याद रख लीजिए, thank you so much Thor, उससे आपको ये लेयर्स याद हो जाएंगी। नीचे से ऊपर जा रहे हैं हम इसमें। और दूसरी बात आप ये याद रख सकते हैं कि Mesosphere, एम यानी मिडल, Mesosphere मिडल में है, ठीक है फ्रेंड्स। अब आइए हम इन पांचों लेयर्स को अच्छे से डिटेल में एक एक कर कर समझते हैं। So first we are going to learn about Troposphere. It is the lowest layer of atmosphere. Starting at ground level, it extends upward to about 10 kilometers.
तो ये जो Troposphere है ये सबसे नीची लेयर है पूरे Atmosphere की, यानी ये हमारी जो अर्थ सरफेस है, ये देखिए इस डायग्राम को देखिए, ये हमारी अर्थ है, तो अर्थ सरफेस के बाद ये पहली लेयर है Troposphere, right. Starting at ground level, अब जो अर्थ से ये स्टार्ट होके, अर्थ की ग्राउंड लेवल से स्टार्ट होके ये ऊपर 10 किलोमीटर तक जाती है। इतनी लंबी ये लेयर है कि 10 किलोमीटर तक ऊपर जाती है ये, ठीक है स्टूडेंट्स।
Then tropo means change, as almost all the weather changes occur in this layer due to the formation of clouds from the water vapors. अब ट्रोपो का मतलब होता है चेंज, और इस, इस लेयर का नाम ही Troposphere इसलिए है क्योंकि यहाँ पे जितने भी वेदर चेंजेस हैं ऑलमोस्ट सारे वेदर चेंजेस इसी लेयर में होते हैं। कैसे होते हैं वो? Due to formation of clouds. यहाँ पे इस लेयर में बादल बनते हैं due to presence of water vapour. तो इसी वजह से इस लेयर में वेदर चेंजेस होते हैं, चाहे वो रेनफॉल हो चाहे वो, अ, स्नोफॉल हो, सारे वेदर चेंजेस इसी लेयर में हो रहे हैं। और हम ह्यूमन बीइंग्स भी इसी लेयर में ही रहते हैं। We humans live in this layer only, troposphere.
Now next, air pressure drops and temperature gets colder as we climb higher in the troposphere. अब देखिए जैसे जैसे हम Troposphere में ऊपर जाते हैं एयर प्रेशर ड्रॉप होता चला जाता है। देखिए एयर प्रेशर का क्या मतलब है? वेट ऑफ द एयर। तो जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ मूव करते हैं एयर का वेट कम होता चला जाता है और एयर प्रेशर गिरता चला जाता है। तो जैसे जैसे we climb higher in the troposphere air pressure drops. In fact आप किसी भी लेयर में जब ऊपर की तरफ जाते हैं तो हर लेयर में एयर प्रेशर ड्रॉप होता है, ठीक है। अब दूसरा पॉइंट है temperature gets colder as we climb higher in the troposphere. Yes, तो जैसे जैसे हम Troposphere में ऊपर की तरफ जाते हैं टेम्परेचर कम होता चला जाता है, ठंड बढ़ती चली जाती है। देखिए Troposphere में ये माउंटेन्स, हिल्स, माउंट एवरेस्ट ये सभी आते हैं, ठीक है। और आपने नोटिस करा होगा कि अगर हम कभी हिल स्टेशन जाते हैं तो जैसे जैसे हम हिल्स की तरफ, माउंटेन्स की तरफ बढ़ते हैं हमें ठंड लगनी शुरू हो जाती है क्योंकि टेम्परेचर गिरना शुरू हो जाता है। पर ये चीज सारी लेयर्स के ऊपर जरूरी नहीं है ऐसे ही हो कि जैसे जैसे कि हम ऊपर जाएं हर लेयर में टेम्परेचर गिरे, ऐसा नहीं है। ये टेम्परेचर वेरी करता है हर लेयर के हिसाब से। इनफैक्ट अभी हम जब नेक्स्ट लेयर पढ़ेंगे Stratosphere, उसमें आप देखेंगे कि जैसे जैसे हम Stratosphere में ऊपर जाते हैं टेम्परेचर बढ़ता चला जाता है। Now let's learn about next layer, stratosphere.
The layer above troposphere is called stratosphere. अब Troposphere के ऊपर जो लेयर होती है, जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं, इसे कहते हैं Stratosphere.
This extends upwards from the troposphere to about 50 kilometres. अब Troposphere से ऊपर ये जाती है लेयर, कितने किलोमीटर्स तक जा रही है ये? 50 किलोमीटर्स तक। इतनी ऊंची लेयर है, इतनी बड़ी लेयर है ये। The ozone layer is found within this layer which absorbs most of the sun's ultraviolet rays. तो Stratosphere में ही होती है ओजोन लेयर जो एब्जॉर्ब करती है सन की यूवी रेज। ये बहुत ही हार्मफुल रेज होती हैं यूवी रेज, ये स्किन कैंसर कर सकती हैं। अगर ये डायरेक्ट हमारे पास आ जाएं सन की यूवी रेज तो हमारे को स्किन कैंसर हो सकता है। इसलिए ये ओजोन लेयर बहुत ही इंपॉर्टेंट लेयर है। This layer is free from clouds and weather phenomena. तो अभी हमने देखा था कि Troposphere में क्लाउड फॉर्मेशन होती है, पर जो ये Stratosphere होती है यहाँ पे ना तो कोई क्लाउड्स होते हैं और ना ही कोई वेदर फिनोमिना होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, और यही एक रीजन होता है कि भाई जैसे कोई टर्बुलेंस नहीं है, क्लाउड्स नहीं है, ना वेदर फिनोमिना है, तो कोई टर्बुलेंस नहीं होती इसमें। तो जो जेट एयरक्राफ्ट्स होते हैं वो यूजुअली Troposphere में और ये Stratosphere के जो ये नीचे का पार्ट होता है उधर ही फ्लाई करते हैं, उनके लिए आसान होता है फ्लाई करना इस लेयर में।
देखिए यही चीज मैंने यहाँ लिखी है, Commercial passenger jets fly in the lower stratosphere partly because this less turbulent layer provides a smoother ride. ठीक है, यही चीज अभी जो मैंने आपको समझाई थी यही लिख दी है मैंने यहाँ। Now next point is, unlike the troposphere, the stratosphere actually gets warmer the higher we go. तो फ्रेंड्स हमने अभी Troposphere में पढ़ा था कि जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं टेम्परेचर कम होता चला जाता है, पर Stratosphere में ऐसा नहीं है। जैसे जैसे हम Stratosphere में ऊपर जाते हैं टेम्परेचर इनफैक्ट बढ़ जाता है। ठीक है, Stratosphere वार्मर हो जाती है जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? The increase in temperature with height occurs because of absorption of UV radiation from the sun by ozone. तो देखिए Stratosphere में ऊपर जाने से टेम्परेचर इसलिए बढ़ता है क्योंकि Stratosphere में एक लेयर है, ओजोन लेयर, जो हमें पता है यूवी रेज, सन की जो यूवी रेज होती है हमें उससे बचाती है। ये ओजोन लेयर सन की यूवी रेज को एब्जॉर्ब करती है, जिसकी वजह से Stratosphere का टेम्परेचर बढ़ जाता है। ठीक है, तो ये हमने पढ़ा Stratosphere के बारे में। Now next we are going to learn about Mesosphere.
Above the stratosphere is the mesosphere. तो Stratosphere के ऊपर अब ये लेयर होती है Mesosphere. ये कहाँ तक जाती है? It extends to a height of 80 kilometres above the stratosphere. तो Stratosphere के बाद ये 80 किलोमीटर्स तक ऊपर जाती है। कितनी बड़ी बड़ी लेयर्स हैं ये। It is one of the coldest layers of the atmosphere with a temperature to minus ninety degree Celsius. ये एक बहुत ही कोल्डेस्ट लेयर है Atmosphere की, जहां पे देखिए टेम्परेचर कहां तक जा सकता है, माइनस नाइन्टी डिग्रीज। ये तो बहुत ही ज्यादा, बहुत बहुत ज्यादा ठंडी लेयर है। And meteors burn up in this layer. तो स्टूडेंट्स, हमारे स्पेस से जो मीटियोर्स आते हैं अर्थ की तरफ, बहुत बारी हमने न्यूज में सुना है कि मीटियोर्स आ रहे हैं, तो वो Mesosphere की वजह से ही, इस लेयर की वजह से ही हमारी अर्थ तक नहीं पहुंच पाते। क्यों? क्योंकि Mesosphere में आके वो जल जाते हैं, they burn up in this layer. No aeroplanes, fighter jets, hot air balloons can fly this high to reach this layer. तो अभी मैंने आपको बताया था कि Stratosphere और Troposphere के वहीं पे रह जाते हैं जो ये एरोप्लेन्स और ये जेट्स होते हैं, वो ऐसे कोई भी उड़ने वाली चीज इतनी ऊपर नहीं उड़ सकती कि वो Mesosphere तक आ पाए। Next layer is thermosphere. The thermosphere is found exactly above the mesosphere. Here the air is very thin. तो जैसे कि आप इधर इस डायग्राम में देख सकते हैं, Mesosphere के बाद आती है Thermosphere. पर ये जो एयर, एयर की ये जो लेयर है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा थिन एयर है, यानी हमें सांस लेने में, ब्रीदिंग में बहुत प्रॉब्लम होगी इधर एयर, क्योंकि बहुत थिन हो जाती है इधर। Many satellites actually orbit Earth within this thermosphere. जब हम अर्थ से कोई सैटेलाइट भेजते हैं तो वो यूजुअली इसी लेयर में ऑर्बिट करती है। अर्थ के चारों तरफ जब वो घूमती है, ऑर्बिट करती है, तो वो इसी लेयर में घूमती है, Thermosphere में। The aurora, the northern lights and southern lights occur in this thermosphere. Students, I am sure आपने बहुत बारी टीवी में, मूवीज में भी देखा होगा कि नॉर्दर्न लाइट्स, सदर्न लाइट्स ये होती हैं जब आपको स्काई अलग-अलग कलर्स में दिखाई देता है। तो ये जो सब, ये जो लाइटनिंग, ये जो फिनोमिनन होते हैं, फिनोमिनाज होते हैं, ये सब इसी लेयर में अकर करते हैं, यही होते हैं Thermosphere में। ठीक है।
देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाती हूँ ये नॉर्दर्न लाइट कैसी दिखती हैं। अगर हम अर्थ से इनको देखें तो ये ऐसी दिखती हैं नॉर्दर्न लाइट। देखिए कितने कलरफुल से ये कलर्स हमें यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, तो ऐसी दिखती है ये।
Now in thermosphere temperature rises rapidly with height. तो अब देखिए जैसे जैसे हम Thermosphere में ऊपर की तरफ जाते हैं जो टेम्परेचर है वो तेजी से इंक्रीज करता है। It rises rapidly with height. Temperature in thermosphere can reach up to 2000 degree Celsius. देखिए फ्रेंड्स कितना ज्यादा टेम्परेचर हो सकता है वहां पे जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे 2000 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर हो सकता है Thermosphere में। ओ my God, ये तो बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाता है। The lowest part of thermosphere contains the ionosphere. तो अब Thermosphere में एक और पार्ट होता है, एक और लेयर, इनफैक्ट ये कोई अलग से लेयर नहीं है, it is part of thermosphere only and it is known as ionosphere. Friends इसके बारे में मैं आपको अभी थोड़ी देर में बताऊंगी, पर उससे पहले अब हम नेक्स्ट लेयर की बात करेंगे जो है Exosphere.
The outermost layer of atmosphere is exosphere. तो ये सबसे आउटर मोस्ट लेयर है Atmosphere की, जिसे हम कहते हैं Exosphere. Air is very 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 thin here. Students, मैंने यहाँ पे तीन बारी वेरी इसलिए लिखा है, मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि कितनी थिन है इधर एयर। इस लेयर में एयर बहुत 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 ज़्यादा थिन होती है। ये इतनी ज़्यादा थिन होती है कि ये धीरे धीरे स्पेस से जाके मिल जाती है, वहाँ पे स्पेस जैसी कंडीशंस बन जाती हैं। Exosphere finally fades away into space, यही चीज़ मैंने यहाँ पे लिखी है। तो ये जो पांचों लेयर्स हैं ये मैंने आपको इधर समझाई हैं। ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं ये लेयर्स। इनके नाम, इनकी स्पेलिंग्स अच्छे से याद करिए और ये याद करिए कि हर एक लेयर में क्या होता है, उसकी क्या इंपॉर्टेंस है, ठीक है।
अब फ्रेंड्स बीच में अभी Thermosphere पढ़ाते हुए मैंने आपको आयनोस्फीयर के बारे में पढ़ाया, बताया था, अब उसके बारे में हम डिटेल में पढ़ लेते हैं। Ionosphere is not a distinct layer, it is the part of thermosphere. सबसे पहले तो ये बात समझने की है कि ये आयनोस्फीयर कोई अलग से लेयर नहीं है, ये Thermosphere का ही पार्ट, ठीक है। It has number of electrically charged particles, ions and electrons. तो इसमें आयनोस्फीयर में बहुत सारे इलेक्ट्रिकली चार्ज पार्टिकल्स हैं, आयंस और इलेक्ट्रॉन्स। अब ये कैसे बनते हैं, कैसे सेपरेट होते हैं ये आयंस और इलेक्ट्रॉन्स, ये देखते हैं। The energetic solar radiation knocks off electrons from the molecules to create a positively charged ion and negatively charged electrons. तो देखिए क्या होता है, जब सन की सोलर रेडिएशंस अर्थ की तरफ आती हैं तो वो इतनी ज़्यादा एनर्जी होती है उनमें, इतने ज़्यादा एनर्जेटिक होती हैं कि वो जब Thermosphere के एयर मॉलिक्यूल से टकराती हैं तो वो इलेक्ट्रॉन्स को एयर मॉलिक्यूल से अलग कर देती हैं। तो उसकी वजह से क्या होता है, दो, दो टाइप के पार्टिकल्स जनरेट होते हैं, आयन और इलेक्ट्रॉन्स। आयन क्या होते हैं, वो पॉजिटिवली चार्ज होते हैं और इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिवली चार्ज होते हैं। तो ये जो आयन और इलेक्ट्रॉन्स, जब ये बहुत सारे आयन्स और इलेक्ट्रॉन्स मिलकर एक लेयर बनाते हैं जिसे कहा जाता है ionosphere. Now, due to these free ions, the ionosphere has many interesting characteristics. This layer is capable of reflecting radio signals back to Earth. तो फ्रेंड्स, ये आयंस की वजह से ही, जो आयनोस्फीयर में आयंस होते हैं, इनकी वजह से ही रेडियो सिग्नल्स रिफ्लेक्ट बैक होते हैं। तो हम जो रेडियो सिग्नल्स का यूज करते हैं वो आयनोस्फीयर की वजह से ही पॉसिबल है। The aurora, the northern lights and southern lights occur in the Earth's ionosphere. अभी जब हम ये Thermosphere पढ़ रहे थे तो मैंने आपको अरोरा, नॉर्दर्न लाइट्स और सदर्न लाइट्स के बारे में बताया था। इनफैक्ट ये तीनों ये कहाँ, ये इसी आयनोस्फीयर में ही होती हैं, ठीक है। आइए अब जल्दी से हम इन पांचों लेयर्स को रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले लेयर हमने पढ़ी थी Troposphere, which is the lowest layer of the Atmosphere, और ये अर्थ के बिल्कुल क्लोजेस्ट लेयर है। तो देखिए ये एक्सटेंड हमने पढ़ा था, ये एक्सटेंड करती है 0 टू 10 किलोमीटर्स तक, ठीक है। अब फ्रेंड्स कई बुक्स में हो सकता है आपको पढ़ने को मिले यहाँ पे 10 की जगह आपको 12 या 13 किलोमीटर्स तक पढ़ने को मिले, वो भी ठीक है, क्योंकि एज सच कोई इधर लाइन नहीं है, कोई ऐसी डिस्टिंक्शन नहीं है इन लेयर्स के बीच में, तो वो भी ठीक है। ये लेयर्स एक दूसरे में फेड अवे करती हैं, ठीक है। तो वो 10 हो, 12 हो, 13 हो, ये सब ठीक है इधर। फिर नेक्स्ट लेयर हमने पढ़ी थी Stratosphere, जो एक्सटेंड करती है 10 से 50 किलोमीटर्स तक। Then the next layer is Mesosphere, 50 to 80 kilometres तक ये एक्सटेंड करती है। फिर उसके बाद हमने पढ़ी थी लेयर Thermosphere, जो एक्सटेंड करती है 80 से 700 किलोमीटर्स तक। और फिर हमने, अ, टॉप मोस्ट लेयर के बारे में पढ़ा जो है Exosphere, और ये एक्सटेंड करती है 700 से 10,000 किलोमीटर्स तक। और क्या-क्या पढ़ा था हमने इन लेयर्स के बारे में? Troposphere में हमने पढ़ा था कि ट्रोपो मीन्स चेंज, तो यहाँ पर सारे वेदर चेंजेस होते हैं क्योंकि इसी लेयर में सारे क्लाउड्स फॉर्म होते हैं, ठीक है। और इसी लेयर में ऊपर की तरफ जो प्लेन्स होते हैं वो फ्लाई करते हैं। फिर नेक्स्ट लेयर है अपनी Stratosphere, इसमें हमने क्या-क्या पढ़ा था?
इसमें हमने पढ़ा था कि एक ओजोन लेयर होती है जो सन की हार्मफुल यूवी रेज से हमें बचाती है, क्योंकि ये ओजोन लेयर उन हार्मफुल यूवी रेज को एब्जॉर्ब कर लेती है। और Stratosphere में टर्बुलेंस नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पे कोई क्लाउड्स वगैरह नहीं होते हैं, तो इस लेयर में कोई टर्बुलेंस नहीं होती है, तो इसमें नीचे की तरफ कमर्शियल जेट्स वगैरह फ्लाई करते हैं। फिर नेक्स्ट Mesosphere में ये वो लेयर है जिसमें मीटियोर्स आकर बर्न होते हैं, इस लेयर में बर्न होते हैं meteors. Then next we learn about Thermosphere. Thermosphere में हमने देखा था कि एक इसका पार्ट होती है आइनोस्फीयर, और इसी लेयर में Thermosphere में ही ये जितनी नॉर्दर्न लाइट्स, अरोरा और सदर्न लाइट्स का फिनोमिना होता है वो सब इसी लेयर में होता है। एक और चीज हमने इसमें पढ़ी थी कि जितनी भी मैन मेड सैटेलाइट्स हैं मोस्टली इसी लेयर में होती हैं वो Thermosphere में। और फिर लास्ट लेयर हमने पढ़ा था Exosphere में, that in this layer the air becomes very very thin and this layer it fades into space. तो ये जितनी भी ये स्पेस शटल्स वगैरह होती हैं वो यहीं से होकर गुजरती हैं, Exosphere से ही। अब और क्या हमने पढ़ा था इन लेयर्स के बारे में? एक चीज मैंने आपको बताई थी कि जैसे जैसे इन लेयर्स में हम ऊपर की तरफ जाते हैं तो जो एयर प्रेशर है वो कम होता चला जाता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो एयर का वेट है, एयर का वेट कम हो जाता है, एयर थिन होती चली जाती है जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं, तो air pressure drops as we move upwards in these layers. But ये चीज टेम्परेचर के ऊपर अप्लाई नहीं होती है, टेम्परेचर अलग तरीके से बिहेव करता है हर लेयर में। मैंने आपको बताया था कि Troposphere में जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं टेम्परेचर गिरता है, ठंड होनी शुरू हो जाती है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जैसे कि इधर मैंने लेफ्ट की तरफ ये लाइन बनाई है, तो ये मैं इंडिकेट कर रही हूँ कि टेम्परेचर गिर रहा है, इधर ठंड हो रही है, ठीक है। और फिर मैंने आपको Stratosphere में बताया था कि जब हम Stratosphere में ऊपर की तरफ जाते हैं तो टेम्परेचर बढ़ता है, गर्मी होती चली जाती है, क्योंकि यहाँ पर ओजोन लेयर है जो हाँ, जो यूवी रेस को एब्जॉर्ब करती है, तो उस वजह से गर्मी बढ़ती चली जाती है इस लेयर में जैसे कि हम ऊपर जाते हैं। फिर नेक्स्ट हमने सीखा था Mesosphere के बारे में कि Mesosphere में जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं टेम्परेचर बहुत ज्यादा गिर जाता है। It is one of the coldest layer of the atmosphere. यहाँ पे इतना ज्यादा ठंड हो जाती है कि माइनस नाइन्टी डिग्री सेल्सियस तक जा सकता है टेम्परेचर। फिर हमने Thermosphere में ये पढ़ा था कि यहाँ पर जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ जाते हैं टेम्परेचर इंक्रीजेज रैपिडली, बहुत ज्यादा टेम्परेचर रैपिडली इंक्रीज करता है। इसलिए देखिए कितना शार्प मैंने यहाँ पे इंक्रीज दिखाया है, इतना ज्यादा गर्मी हो जाती है इधर कि 2000 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर हो सकता है इस लेयर में, Thermosphere में। और यही पैटर्न ऊपर तक फॉलो होता है, Exosphere में भी काफी ज्यादा टेम्परेचर रहता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये था हमारा चैप्टर Layers of Atmosphere.